हाय फ्रेंड्स, आप लोग को तो पता ही है sem ki sabji कितनी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। आज हम बनाने वाले हैं मसालेदार sem ki sabji. आप लोग sem ki sabji बहुत खाए होंगे, लेकिन एक बार मेरी तरह से sem ki sabji ज़रूर बनाएँ। तो आइए बिना देर किए हुए बताते हैं कैसे बनती है। मसालेदार sem ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हमें सेम को अच्छी तरह से धुलकर साफ कर लेना चाहिए। इसके बाद साइड साइड वाले भाग के रेशे को हम निकाल लेंगे। बहुत आसान तरीके से निकल जाता है। यहाँ पर हम तीन मीडियम साइज़ का आलू लिए हैं। इसे अच्छी तरह से धुलकर छोटे-छोटे पीसेस में हम कट कर लेंगे। इसके बाद तीन हरी मिर्च ली है, तीखा आप अपने अनुसार ले सकते हैं। अब इसी स्टेप पर चूल्हे पर हम एक कढ़ाई रख देंगे। कढ़ाई में एक बड़े चम्मच के बराबर हमें सरसों के तेल को ऐड कर देना है। आप जो भी ऑयल खाने में इस्तेमाल करते हैं उसे ऐड कर दें। इसके बाद बीस से पच्चीस दाने के बराबर हमें मेथी को ऐड कर देना है। याद रखें, मेथी को हमें तब ऐड करना है जब ऑयल से धुआँ उठने लगे। इसी स्टेप पर आधे चम्मच के बराबर हमें सरसों के दाने को ऐड कर देना है। दो सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। अब इसमें हमें हरी मिर्च को ऐड कर देना है। हरी मिर्च जब थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए तब इसी स्टेप पर हमें सारे आलू को ऐड कर देना है। जो हमने कट करके रखा हुआ था उसे ऐड कर देना है। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक आलू सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। आलू जल्दी सॉफ्ट हो जाए उसके लिए हमें लिड लगा देना है। लिड लगा के लगभग तीस सेकंड के लिए हम छोड़ देंगे। तीस सेकंड के बाद इसे ओपन करेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम करके इसे हमें धीरे धीरे भूनना है। लगभग इसे हम तीन मिनट तक मिलाते हुए लगातार हम भून लेंगे जब तक आलू हल्के सुनहरे नहीं हो जाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आलू का कलर चेंज हो चुका है। अब इसी स्टेप पर हमें कटी हुई सेम को ऐड कर देना है। यहाँ पर हम सेम को दो से तीन भाग में कट कर लिए थे। जब भी आप sem ki sabji banaen सेम को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लें। इसके बाद हमें लिड लगा देना है। लिड लगाकर लगभग तीस सेकंड के लिए छोड़ देंगे। तीस सेकंड के बाद इसे ओपन करते हैं। अब फिर से एक बार इसे हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं। याद रखें, जब भी हम सेम को ऐड करें तो सेम को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। अब हम मसालों को ऐड करते हैं। सबसे पहले एक चम्मच के बराबर हम शिमला मिर्च के पाउडर को ऐड कर देंगे। बाकी के बचे हुए मसाले हम बाद में ऐड करेंगे। इसे ऐड कर देने के बाद लगभग हमें एक मिनट तक लगातार इसे लो फ्लेम करके भूनते रहना है। अगर आप मेरे द्वारा बताए गए तरीके से sem ki sabji बनाते हैं तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी, साथ में दिखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। इसके बाद एक चम्मच के बराबर हम गरम मसाला ऐड कर देंगे।
एक चौथाई चम्मच के बराबर हम हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। आधे चम्मच से थोड़ा सा अधिक हम धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। एक चम्मच के बराबर हम जीरा पाउडर ऐड करेंगे। इसी स्टेप पर एक चम्मच के बराबर हमें लाल मिर्च के पाउडर को ऐड कर देना है। तीखा आप अपने अनुसार घटा बढ़ा सकते हैं, क्योंकि हमने दो सूखी मिर्च, तीन हरी मिर्च भी ऐड किया है। हमें तीखा पसंद है, इसलिए हम लाल मिर्च के पाउडर को ऐड किए हैं। बाकी आपकी मर्ज़ी, इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसे मिलाते हुए हमें एक से डेढ़ मिनट तक भून लेना है। लगभग लो टू मीडियम फ्लेम करते हुए हम एक से डेढ़ मिनट तक भून लेंगे। अभी हम लिड लगा देते हैं। तीस सेकंड के बाद इसे हम ओपन करेंगे। फिर से एक बार इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। मसालों को हम जितनी अच्छी तरह से भूनते हैं, सब्ज़ी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। मसाले अब भून चुके हैं। अब इसी स्टेप पर एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर हम ऐड कर देंगे। टमाटर को ऐड कर देने के बाद ऊपर से हमें स्वाद के अनुसार नमक को ऐड करना है। जो नमक खाने में इस्तेमाल करते हैं उसे ऐड कर दें। याद रखें, जब भी हम टमाटर वाली सब्ज़ी बनाते हैं तो पहले हम टमाटर को ऐड करेंगे। इसके बाद हमें नमक को ऐड करना होता है। इससे क्या होता है कि टमाटर जल्दी सॉफ्ट भी हो जाते हैं। अब एक बार इसे मिला लेने के बाद फिर से हम लिड लगा देते हैं ताकि टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएँ। इसके बाद हम ओपन करेंगे लगभग 30 सेकंड के बाद। यहाँ पर देख सकते हैं 50 परसेंट टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। इसे एक बार फिर से हम अच्छी तरह से मिला लेंगे मीडियम फ्लेम करके। अब यहाँ पर फाइनली देख सकते हैं टमाटर लगभग सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसी स्टेप पर हमें पानी को ऐड कर देना है। लगभग दो कप के बराबर हम गर्म पानी ऐड कर रहे हैं। अगर आपके पास गर्म पानी नहीं है तो ठंडा पानी भी ऐड कर सकते हैं। गर्म पानी ऐड करने से सब्ज़ी का टेस्ट बना रहता है, इसलिए कोशिश करें कि गर्म पानी ही ऐड करें। इसे एक बार फिर से चला लेने के बाद अब फाइनली इस पर हमें लिड लगा देना है। लिड लगाकर लगभग दो से तीन मिनट तक हम छोड़ देंगे। अब तीन मिनट हो चुके हैं, इसे ओपन करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं फाइनली सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। ऊपर से हमें गार्निशिंग के लिए बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती को ऐड कर देंगे। यकीन मानिए sem ki sabji बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप मेरे द्वारा बताए गए तरीके से ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। अब मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।